Hello friends, welcome to my YouTube channel. Exercise 5.4 से क्वेश्चन नंबर 9 करेंगे। Find the angle measure between the hands of the clock in each figure. तीन फिगर दे रखी है आपको, ये क्लॉक की फिगर्स हैं और इनके अंदर दो हैंड्स बने हुए हैं क्लॉक के। इनके बीच में जो एंगल है, जो एंगल बन रहा है, उसका मेजरमेंट आपको बताना है। अब क्लॉक के अंदर anglemeasurement बताने के दो तरीके हो सकते हैं। या तो आपके पास सिंपल तरीका है कि आप डी की हेल्प से, प्रोटेक्टर की हेल्प से इन्हें मेजर कर लो। यह एक दूसरा तरीका है। दूसरा तरीका ये है कि हम जानते हैं कि जो एक पूरा रिवॉल्यूशन होता है ना, वो 360 डिग्री का होता है। 360 पे जैसे ये क्लॉक की हैंड है, ये यहाँ से घूम के जब वापस से यहीं पे आ जाएगी तो एक पूरा रेवोल्यूशन हो जाएगा। 360 डिग्री का एक पूरा रिवॉल्यूशन होता है। अब 360 डिग्री ये पूरा रिवॉल्यूशन होता है और घड़ी के अंदर ये 12 काउंटिंग्स लिखी होती हैं। 12 काउंटिंग से जो घड़ी का जो पूरा ये जो गोलाई है, रिवॉल्यूशन है, ये 12 इक्वल पार्ट्स में डिवाइड हो जाता है। यानी 12 से लेके 1 तक एक पार्ट, 1 से लेके 2, 2 से लेके 3, तो ये पार्ट्स हो गए हैं। तो 360 को अगर हम 12 से डिवाइड करते हैं तो इसका आंसर आता है 30 डिग्री। It means जो एक पार्ट में एंगल बनता है वो 30 डिग्री का बनता है एक पार्ट से। जैसे अगर 12 से हम 1 चलेंगे तो ये वाली सुई और जो दूसरी सुई होगी, यानी 12 और 1 के बीच में जो एंगल बनेगा वो 30 डिग्री का बनेगा। इस चीज़ की हेल्प से हम क्लॉक के ऊपर दो हैंड से बनने वाला जो एंगल है उसे पता कर सकते हैं। अब फर्स्ट फिगर पे आप ध्यान दीजिए, यहाँ पे टाइम 9 ए एम लिखा हुआ है। जो आवर हैंड है वो 9 के ऊपर है और जो मिनट हैंड है वो 12 के ऊपर है। तो इन दोनों के बीच में ये एंगल बन रहा है, ये वाला। तो इसका मेजरमेंट निकालने के लिए हम ये देखेंगे कि ये कितने पार्ट्स को कवर कर रहा है। 9 से 10, 10 से 11, 11 से 12, ये टोटल 3 पार्ट्स को कवर कर रहा है और एक पार्ट से एंगल बनता है 30 डिग्री। जब एक पार्ट से 30 डिग्री का एंगल बनता है तो तीन पार्ट से एंगल बन जाएगा 3 इंटू थर्टी डिग्री, यानी कि 90 डिग्री। तो यहाँ पे ये जो दो हैंड्स दे रखी है ना, इनके बीच में ये जो एंगल है ये 90 डिग्री का है। अब आप इसे कंफर्म भी कर सकते हैं, डी की हेल्प से इसे मेजर कर लेते हैं। तो देखिए डी पे आपको ये वाला जो पॉइंट है डी के यहाँ पे सेंटर पे रखना है, इसे मेजर करके कंफर्म कर लेते हैं। थोड़ा फिगर को मैं ऐसे घुमा लेता हूँ ताकि मैं एंगल को ढंग से नाप पाऊँ। तो सेंटर पॉइंट है जो डी का बिल्कुल यहाँ पे रखेंगे एंगल के वर्टेक्स पे, और ये जो रे जा रही है इस रे को इस डार्क लाइन के ऊपर रखेंगे। अब दूसरी रे को देखिए आप, ये बिल्कुल इस लाइन के ऊपर आ रही है और ये लाइन जा रही है यहाँ पे 90 डिग्री। ये अंदर भी 90 है और बाहर भी 90 है, तो ये 90 डिग्री का एंगल है। तो कंफर्म भी हो गया। तो डी से भी नाप सकते हैं आप और बिना डी की हेल्प से भी आप एंगल का पता कर सकते हैं। अब बी फिगर को देखिए। बी फिगर के अंदर टाइम है 1 पीएम। यहाँ पे जो दो हैंड्स दे रखी हैं उनके बीच में जो गैप है, जो वो कवर कर रही हैं इस सर्कल का पार्ट, वो है सिर्फ एक पार्ट, क्योंकि एक हैंड तो है 12 के ऊपर और दूसरी जो हैंड है वो है 1 के ऊपर। तो जो एंगल यहाँ पे बन रहा है वो इतना बन रहा है, ये वाला एंगल। अब क्योंकि ये एक ही पार्ट कवर कर रही है पूरे रेवोल्यूशन का, और एक पार्ट मैंने बताया आपको कि 30 डिग्री बना देता है, तो बी का जो आंसर होगा इसके अंदर, ये वाली सेकंड क्लॉक का जो 1 पी एम टाइम दिखाती है, यहाँ पे ए बी सी कुछ लिख नहीं रखा तो मैं इसका नाम ए रख लेता हूँ। ये ए हुआ, ये बी हुआ और ये सी हुआ। तो बी जो क्लॉक है जिसपे 1 पी एम टाइम दिखा रखा है, इसका एंगल हो जाएगा 1 इंटू थर्टी डिग्री, क्योंकि एक ही पार्ट कवर हो रहा है ना, 12 से लेके 1 तक एक पार्ट, और एक पार्ट 30 डिग्री का होता है, तो ये 30 डिग्री का एंगल है इन दोनों हैंड्स के बीच में। अब इसे कंफर्म भी कर लेते हैं, डी से मेजर कर लेते हैं। तो एंगल नापने का तरीका यही होता है कि आपको जहाँ पे एंगल बनता है, जहाँ दो रेज टकराती हैं, ये इस पॉइंट के ऊपर ये वाला पॉइंट रखना होता है, और जो रे आपके फेस की तरफ है वो रे बिल्कुल इस डार्क लाइन के ऊपर आनी चाहिए। तो ये बिल्कुल मैंने डार्क लाइन के ऊपर ऐसे कर ली है। अब क्योंकि एंगल मेरा यहाँ से खुलना शुरू हो रहा है मेरे राइट हैंड से, और राइट हैंड में जो गिनती है वो ज़ीरो अंदर की तरफ है, यानी यहाँ से स्टार्ट हो रहा है, तो अंदर वाली गिनती को मुझे कंसिडर करना है। पहले ये लाइन देखूंगा कि, कि ये लाइन किस पे आ रही है, तो ये लाइन एग्जैक्टली इस लाइन के ऊपर आ रही है जहाँ पे मैं पेंसिल चला रहा हूँ, और ये लाइन यहाँ पे आके ये जो 30 है यहाँ तक पहुँच रही है। मुझे अंदर की काउंटिंग देखनी है ना, इट मीन्स ये 30 डिग्री का एंगल है। तो ये कंफर्म भी हो गया, मैंने डी से भी दिखा दिया आपको कि ये 30 डिग्री का है, और ये वैसे मेजर करके भी दिखा दिया जैसे हम कैलकुलेट करते हैं रिवॉल्यूशन के हिसाब से। तो ये जो एंगल यहाँ पे है ये 30 डिग्री है, और ये हमने निकाला था 90 डिग्री। चलिए अब ये तीसरी जो क्लॉक है जिस पे 6 पी एम टाइम है, इसमें आप इन हैंड्स को ध्यान से देखिए। एक जो हैंड है वो तो है 12 के ऊपर और दूसरी जो है 6 के ऊपर, ये 6 पी एम हो रखा है। अब इन दोनों के बीच में जो एंगल बन रहा है वो ये है, ये यहाँ से खुलना शुरू हुई है और यहाँ तक पहुँच गई है।
अब हम पहले कैलकुलेशन मेथड से देखेंगे कि इसका एंगल कितना बनेगा। उसके लिए ये देखना है कि इसमें कितने डिविजन्स हैं। तो लेट सपोज कि 12 पे तो ये सुई है और ये जो 6 वाली जो रे है ये पहले यहीं पे होगी। तो यहाँ से जैसे ये 1 पे आई, 2 पे आई, 3 पे आई, 4 पे, 5 पे और 6 पे, यानी इसने रिवॉल्यूशन के इस घड़ी के जो टोटल 12 पार्ट्स हैं उसमें से 6 पार्ट्स को कवर कर लिया। 12 से 1 एक पार्ट, 1 से 2 दो पार्ट, 2 से 3 तीन पार्ट, 3 से 4 चार पार्ट, 4 से 5 पाँच पार्ट और 5 से 6 छः पार्ट। 6 पार्ट को इसने कवर कर लिया है। अब ये एंगल आप चाहे यहाँ से देखो चाहे यहाँ से देखो, ये एक स्ट्रेट एंगल दिखेगा आपको। इधर से भी आप देखोगे तो ये 6 पार्ट्स ही नजर आएंगे और यहाँ भी 6 पार्ट है। तो इसमें 30 को हम 6 से मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमें एंगल पता चल जाएगा, क्योंकि 6 पार्ट्स कवर हो रहे हैं और एक पार्ट से 30 डिग्री एंगल बनता है। तो 6 को 30 से मल्टीप्लाई करेंगे तो 180 डिग्री। 180 डिग्री एक स्ट्रेट एंगल होता है, बिल्कुल एक स्ट्रेट लाइन होती है, वो आपको फिगर में भी दिख रही होगी। अब ये एंगल पता चल गया 180 डिग्री का है। अब इसे डी से भी मैं आपको कंफर्म करके दिखा देता हूँ। तो डी से इसे मेजर करते हैं। तो मैंने फिगर को थोड़ा सीधा कर लिया है। यहाँ इस पॉइंट के ऊपर एंगल बन रहा है, जो घड़ी का सेंटर पॉइंट है इसके ऊपर। तो डी को मुझे यहाँ पे रखना है, इस सेंटर पॉइंट पे, डी के सेंटर पॉइंट को इस सर्कल के सेंटर पे रखना है यहाँ पे। और क्योंकि मैं एंगल इधर से नाप रहा हूँ राइट हैंड से, तो राइट हैंड पे ये मैंने लाइन लाइन के ऊपर रख ली है और राइट हैंड में जो ज़ीरो मेरा अंदर की तरफ है, तो अंदर की गिनती को मैं देखूंगा। यहाँ से ऐसे चलना शुरू होते हैं, 0 10 20 30 40 50 60, इधर आए तो ये जो दूसरी वाली रे है वो एग्जैक्टली 180 पे पहुंच रही है। तो देखिए डी पे भी आपका ये मेजरमेंट 180 डिग्री का ही आया है। तो इस एंगल का जो मेजरमेंट बनेगा यहाँ पे इन दो हैंड से ये 180 डिग्री का है। लास्ट पार्ट था, क्वेश्चन खत्म। नेक्स्ट क्वेश्चंस के लिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।